Hello guys, welcome back to YouTube channel electrical stuff for you. दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे कि जो हमारा AC होता है उसका जो महीने का बिजली का बिल होता है वो कितना आता है। कि जैसे कि आपको पता है कि हम सर गर्मियों में अपने घरों में AC लगाते हैं तो उसका जो बिल होता है बहुत ज़्यादा आता है, तो हमें थोड़ा सा आइडिया लग जाएगा कि कितने टन के AC का कितना बिल आता है। तो अगर आपने अपने घर पे AC लगवाना हो तो आप फिर उस हिसाब से अपना बजट डिसाइड कर सकते हो। तो दोस्तों अगर आप इसके बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो में एंड तक बने रहें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों शुरू करने से पहले हमें पता है कि जो AC होते हैं वो तीन कैपेसिटीज़ में मार्केट में अवेलेबल हैं, एक टन, डेढ़ टन और ऐसे ही दोस्तों दो टन का AC होता है। दोस्तों इन कैपेसिटीज़ के AC को हम अपने घरों में यूज़ करते हैं, जो कि इसकी बड़ी कैपेसिटी के AC होते हैं दो टन से ज़्यादा के, वो हम इंडस्ट्री के लिए यूज़ किए जाते हैं। तो दोस्तों नॉर्मली होता क्या है, जो हमारा एक टन का AC है उसकी जो वाटेज होती है वो नॉर्मली हज़ार बाट से पंद्रह सौ बाट तक होती है। ठीक है दोस्तों, ऐसे ही दोस्तों जो डेढ़ टन AC होता है उसकी जो वाटेज होती है वो पंद्रह सौ बाट से लेकर पच्चीस सौ बाट तक होती है। और इसके बाद जो दो टन का AC होता है उसकी जो वाटेज होती है वो पच्चीस सौ बाट से लेकर पचवंजा सौ बाट तक होती है। दोस्तों अब आप बोलोगे कि ये रेटिंग में इतना डिफरेंस क्यों है, तो ये डिफरेंस इस कारण है क्योंकि हज़ार बाट, जैसे कि हमें पता है जो AC है वो स्टार रेटिंग्स में भी अवेलेबल होते हैं, जैसे कि टू स्टार का AC होता है, फाइव स्टार का AC होता है, ऐसे ही थ्री स्टार का AC होता है। तो जैसे जैसे स्टार रेटिंग आपकी बढ़ती जाएगी, मतलब अच्छी स्टार रेटिंग आएगी, उसी हिसाब से आपकी जो वाटेज है वो कम होती जाएगी और कूलिंग जो AC की होती है वो ज़्यादा होती जाएगी। मतलब अगर मान लीजिए पाँच फाइव स्टार का AC है एक टन का, तो उसकी वाटेज होगी वो हज़ार बाट होगी। ठीक है दोस्तों, ऐसे ही टू स्टार का AC हो एक टन का तो उसकी वाटेज पंद्रह सौ बाट होगी। तो हम क्या करेंगे, एवरेज वाटेज निकालेंगे सेंटर वाली, उसके हिसाब से बिल कैलकुलेट करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले हम एक टन AC का बिल कैलकुलेट करते हैं। हम क्या करते हैं, पहले एक टन में कितने बाट होते हैं हम मान लेते हैं कि जैसे हज़ार बाट से लेकर पंद्रह सौ बाट तक है, तो एक टन में बारह सौ बाट मान लेते हैं। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों इसमें जो बारह सौ बाट है ये टोटल वाटेज है, जिसमें AC का कंप्रेसर और फैन दोनों इंक्लूडेड है। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों होता क्या है कि जब हम AC चलाते हैं, मान लीजिए हमने AC को एक दिन में बारह घंटे चलाया। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों बारह घंटे लगातार हमारा जो कंप्रेसर होता है वो ऑन नहीं होता, क्योंकि दोस्तों हमने मान लीजिए AC को बीस डिग्री सेल्सियस पे सेट किया है, मतलब जो हमारा रूम का टेम्परेचर है वो बीस डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। तो जैसे ही हमारा बीस डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर रूम का आ जाता है, तब क्या होता है, जो हमारा कंप्रेसर होता है वो ऑफ हो जाता है और उस टाइम अकेला फैन चल रहा होता है। ठीक है दोस्तों, तो ऐसे पूरे के पूरे बारह घंटे हमारा कंप्रेसर नहीं चलता, मतलब हमारा फुल लोड पे AC नहीं चलता। ठीक है दोस्तों, तो अब हम मान लेते हैं कि एक दिन में हम बारह घंटे AC को चलाते हैं और बारह घंटे में से छः घंटे कंप्रेसर चल रहा है और दोस्तों हमारा छः घंटे फ़ैन चल रहा है, क्योंकि दोस्तों जब हमारा रूम का टेम्परेचर मेंटेन हो जाएगा तो उस टाइम पे जो हमारा कंप्रेशर होगा वो बंद हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों हमें करना क्या है, हमें अलग-अलग दोनों लोड के हिसाब से इसका बिल कैलकुलेट करना है। तो दोस्तों जैसे कि हमें पता है हम एक दिन में बारह घंटे AC चला रहे हैं, ठीक है जी। अब उसमें छः छः घंटे पंखा और कंप्रेशर चल रहा है, ठीक है जी। तो जब हमारा छः घंटे फ़ैन चलेगा तो उस टाइम हम कितने यूनिट कंज्यूम करते हैं, सबसे पहले हम वो निकालेंगे। तो जब हमारा कंप्रेशर चलेगा तो उस टाइम हमारा पूरा AC का लोड होगा वो बारह सौ वाट होगा, ठीक है दोस्तों। तो छः गुना बारह सौ, अब हमने छः से गुना इसलिए किया है क्योंकि ये छः घंटे चल रहा है। तो जब हम इसे कैलकुलेट करेंगे तो ये आ जाता है बहत्तर सौ बाट आर, ठीक है दोस्तों। अब इसमें दोस्तों जो हमारा बाट आया है ये इस बारह सौ से आया है और ये जो आर आया है ये घंटे वाला आर है जो कि छः घंटे हैं, ठीक है दोस्तों। अब हमें पता है कि हमें इसे किलोवाट आर में निकालना है, क्योंकि हमें यह भी पता है जो एक यूनिट की वैल्यू होती है वो एक के डब्ल्यू एच के बराबर होती है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों अगर हमें इसे किलोवाट आर में निकालना है तो हम क्या करेंगे, बहत्तर सौ को एक हज़ार से भाग कर देंगे तो ये हमारे पास आ जाता है सात पॉइंट दो के डब्ल्यू एच, ठीक है दोस्तों। तो सात पॉइंट दो के डब्ल्यू एच का मतलब है सात पॉइंट दो यूनिट, ठीक है जी। अब दोस्तों जो हमारे छः घंटे और रह गए जिसमें हमारा अकेला पंखा चला, तो उस टाइम पे कितने यूनिट कंज्यूम करेंगे हम वो भी निकाल लेते हैं। तो दोस्तों हमें पता है जो पंखा होता है जो उसकी वाटेज होती है वो सिर्फ अस्सी वाट होती है, क्योंकि इस टाइम पे हमारा कंप्रेशर बंद है। तो इस टाइम जो AC लोड लेगा वो सिर्फ अस्सी वाट का लोड लेगा, ठीक है जी। तो छः गुना अस्सी, पहले हमारा बारह सौ आया था क्योंकि यहाँ पर हमारा कंप्रेशर चल रहा था, अब यहाँ पर अकेला अस्सी आएगा क्योंकि यहाँ पर हमारा फैन चल रहा है, ठीक है दोस्तों। तो अब हम इसे गुना करेंगे तो ये हमारे पास आया है चार सौ अस्सी बाट आर, ठीक है दोस्तों। अब हम इसे फिर से किलोवाट आर में कन्वर्ट करेंगे तो हमें क्या करना है, चार सौ अस्सी को एक हज़ार से भाग करना है, ठीक है जी। तो जब हम इसे एक हज़ार से भाग करेंगे तो ये हमारे पास आ जाता है पॉइंट चार आठ जीरो के डब्ल्यू एच, ठीक है जी। अब दोस्तों इसको हम यूनिट में आएगा चार पॉइंट चार आठ जीरो यूनिट्स, ठीक है जी। तो ऐसे अगर हमें एक दिन की कंजप्शन निकालनी है कि AC एक दिन में कितने यूनिट कंज्यूम करता है, तो हम क्या करेंगे, वन डे में इन दोनों वैल्यूज़ को एक सात पॉइंट दो यूनिट और पॉइंट चार आठ चार यूनिट को ऐड कर लेंगे। तो सात पॉइंट दो में हम पॉइंट चार आठ शून्य को ऐड कर देंगे। तो जब हम इसे ऐड करेंगे तो ये हमारे पास आ जाता है दोस्तों सात पॉइंट छः आठ यूनिट, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों इसका मतलब ये हुआ कि जो हमारा AC है 1 टन का, वो एक दिन में इतने यूनिट की खपत करता है, ठीक है दोस्तों। ऐसे ही दोस्तों अब हमें पता है कि एक महीने में तीस दिन होते हैं तो हम 30 दिन में निकाल लेंगे कि जो एक टन का AC है वो कितने यूनिट कंज्यूम करेगा। ठीक है जी, तो हम सात पॉइंट छः आठ को गुना कर देंगे 30 से। तो जब दोस्तों हम इसे गुना करेंगे तो ये हमारे पास आ जाता है 230.4 यूनिट्स। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों यहाँ से हमें पता लग रहा है कि जो हमारा एक टन का AC है वो एक महीने में 230 यूनिट की खपत करता है। अब हमें इसकी बिल निकालना है कि मतलब इसका बिजली का बिल कितना आएगा। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों सबसे पहले हमें एवरेज यूनिट प्राइस पता होना चाहिए। एवरेज यूनिट प्राइस का मतलब ये है कि जो हमारा यूनिट है बिजली का, जैसे हमें पता है कि हमारे 230 यूनिट की खपत हुई है, ठीक है जी, एक महीने में, तो हमें पता होना चाहिए कि एक यूनिट के कितने पैसे लगते हैं। तो दोस्तों नॉर्मली हर स्टेट में एक यूनिट के जो एवरेज वैल्यू है वो पाँच रुपये हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों हम क्या करेंगे, ऐसे ही 230 यूनिट की एवरेज को गुना कर देंगे तो टोटल कितना आ जाएगा, पाँच को हम गुना कर देंगे 230.4 से। तो दोस्तों जब हम इसे गुना करते हैं तो हमारे पास आ जाता है ग्यारह सौ बावन रुपये। तो दोस्तों यहाँ से हमें पता लगता है कि अगर एक टन का AC हम दिन में 12 घंटे चलाते हैं, ठीक है दोस्तों, तो उसका जो हमारे पैसे बिजली का बिल आएगा वो ग्यारह सौ बावन रुपये आएंगे। अब दोस्तों होता क्या है कि कई बंदे दिन में आठ घंटे AC भी चलाते हैं और कई बारह घंटे चलाते हैं और कई दोस्तों चौदह से सोलह घंटे भी AC चलाते हैं। तो दोस्तों अगर हम एवरेज जो बिल आएगा एक टन के AC का, तो वो बताऊं मैं आपको, तो वो नॉर्मली हमारा दोस्तों आठ सौ से सोलह सौ रुपये तक बिल आ जाएगा अगर हम एक टन का AC अपने घर में यूज़ करते हैं। तो दोस्तों आई होप आपको आइडिया होगा, होगा कि एक टन का AC अगर हम घर में यूज़ करते हैं तो कितना बिल आएगा। ठीक है दोस्तों, दोस्तों अगर आप कोई भी इलेक्ट्रॉनिक आइटम ऑनलाइन परचेज करना चाहते हैं तो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिए होते हैं, आप वहां पर क्लिक करके अच्छी क्वालिटी का कोई भी इलेक्ट्रॉनिक मटेरियल परचेज कर सकते हो। अब दोस्तों ऐसे ही हम डेढ़ टन के AC का बिल कैलकुलेट करते हैं कि अगर हमने अपने घर पे डेढ़ टन का AC लगाना है तो कितना रुपये हमारा बिल आएगा। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों अब हमें जैसे कि पता है कि जो हमारा डेढ़ टन का AC है उसकी जो वाटेज होती है वो पंद्रह सौ वाट से लेकर पच्चीस सौ वाट होती है। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों इसकी भी हम नॉर्मल एवरेज वाटेज ले लेते हैं जो कि इन दोनों के सेंटर में आ जाएगी। तो ये हमारे पास आ जाता है, तो ये हमारे पास दो हज़ार वाट आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब फिर से दोस्तों मान लीजिए हम एक दिन में बारह घंटे AC चलाते हैं, ठीक है जी, जिसमें से छः घंटे हमारा कंप्रेसर चलेगा और बाकी के छः घंटे हमारा फैन चलेगा। ठीक है दोस्तों, तो सेम हमें क्या करना है, पहले छः घंटे के लिए निकालते हैं जिस टाइम हमारा कंप्रेशर चलेगा। ठीक है जी, तो हमें क्या करना है, छः को हमें गुना करना है 2000 से, क्योंकि जो हमारी ए डेढ़ टन के AC की पावर होती है वो 2000 वाट होती है। ठीक है दोस्तों, अब मान लीजिए छः घंटे हमारा कंप्रेशर चलता है। ठीक है जी, तो इसको जब हम गुना करेंगे तो ये हमारे पास आ जाता है छः दूनी बारह हज़ार बाट आर. अब इसमें बाट जो है जो पावर है, आर है जो घंटे, मतलब हमने छः घंटे चलाया। ठीक है दोस्तों, अब हमें इसको फिर से अगर के डब्ल्यू एच में करना है तो हम इसको एक हज़ार से भाग कर देंगे। तो जब हम इसे कैलकुलेट करेंगे तो ये हमारे पास आ जाता है बारह किलो वाट आर, मतलब बारह यूनिट। ठीक है दोस्तों, अब ऐसे ही दोस्तों जो बाकी के हमारे बचे छः घंटे, उसमें मान लीजिए अकेला पंखा चला तो छः गुना अस्सी। अब दोस्तों हमने अस्सी इसलिए लिया क्योंकि इस समय सिर्फ फैन चला। ठीक है जी, और फैन की जो वाटेज होती है वो सिर्फ अस्सी होती है। तो जब हम इसे कैलकुलेट करेंगे तो ये फिर से आ जाएगा चार सौ अस्सी वाट आर. अब हमें इसे किलो वाट आर में कन्वर्ट करना है, जैसे हमने एक टन के AC वाले केस में किया था। तो जब हम इसे कैलकुलेट करेंगे तो ये हमारे पास आ जाता है पॉइंट चार आठ जीरो के डब्ल्यू एच। ठीक है दोस्तों, तो इसका मतलब पॉइंट चार आठ जीरो यूनिट्स। ठीक है जी, अब दोस्तों मान लीजिए ये बारह यूनिट हमारा कंप्रेशर जब चला तब इसने कंज्यूम किया और पॉइंट चार आठ जीरो यूनिट हमारे AC ने कंज्यूम किया जब अकेला फैन चला। तो अब हम कैलकुलेट करते हैं कि एक दिन में जो हमारा डेढ़ टन का AC है वो कितनी खपत करता है। तो हम क्या करेंगे, इसको और इसको दोनों को जमा कर देंगे, तो बारह जमा पॉइंट चार आठ जीरो। तो जब हम इसे जमा करेंगे तो ये हमारे पास आता है बारह दशमलव चार आठ शून्य यूनिट। तो इसका मतलब ये है कि जो हमारा डेढ़ टन का AC है वो एक दिन में इतने यूनिट कंज्यूम करता है। अब ऐसे ही हम तीस दिन के लिए निकालेंगे। फॉर थर्टी डेज निकालने के लिए हमें क्या करना है, बारह दशमलव चार आठ शून्य को गुना करेंगे तीस से। तो जब हम इसको गुना करेंगे तो ये हमारे पास आ जाते हैं तीन सौ चौहत्तर दशमलव चार यूनिट्स। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों इसका मतलब है जो हमारा डेढ़ टन का AC है वो एक महीने में मतलब तीस दिनों में तीन सौ चौहत्तर यूनिट की खपत करेगा। अब फिर से हमें पता है एक यूनिट का जो रेट है वो पाँच रुपये है। ये दोस्तों मैंने एवरेज यूनिट लिया है, ये हर स्टेट में अलग-अलग हो सकता है। ठीक है दोस्तों, तो अपने स्टेट के हिसाब से जो भी आपका यूनिट का रेट चल रहा है आप वो लगा सकते हैं। ठीक है जी, अब हमें एक यूनिट का रेट पता है, ऐसे ही हम तीन सौ चौहत्तर यूनिट का निकाल देंगे। तो तीन सौ चौहत्तर दशमलव चार को हम पाँच से गुना कर देंगे। तो दोस्तों जब हम इसे गुना करेंगे तो ये हमारे पास आ जाता है अठारह सौ बहत्तर रुपये। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों इस प्रकार से जो हमारा डेढ़ टन का AC है अगर हम उसे बारह घंटे चलाते हैं तो उसका जो बिजली का बिल आएगा तो वो अठारह सौ बहत्तर रुपये आएगा, अगर हमारा जो यूनिट का रेट है वो पाँच रुपये है। ठीक है जी, अब दोस्तों मैंने पहले भी आपको बताया कि हर बंदे की अलग अलग नीड है। कोई AC को आठ घंटे भी चलाता है दिन में, कोई बारह घंटे भी चलाता है और कोई सोलह घंटे भी चलाता है। तो इस प्रकार से जैसे अलग अलग टाइम पे AC चलेगा तो जो डेढ़ टन का AC है जो उसकी वो टोटल बिल आएगा वो वेरी करता है सोलह सौ से लेकर तीन हज़ार रुपये तक। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों इसका मतलब अगर आप डेढ़ टन का AC लेना चाहते हो तो आपका जो बिजली का बिल है वो सोलह सौ से तीन हज़ार के बीच आ सकता है। सिर्फ ये दोस्तों अकेले AC का है, बाकी घर के लोड का नहीं है। ठीक है दोस्तों, ऐसे ही दोस्तों मैंने निकाल रखा है, अगर 2 टन का AC हो तो उसका आप सेम फॉर्मूले से अगर कैलकुलेट करोगे तो जो उसका महीने का बिल आता है वो नॉर्मली तीन हज़ार से पैंतालीस सौ रुपये के बीच में वेरी करता है। मतलब अगर आपने 2 टन का AC अपने घर पे लगाना है तो उसका बिल तीन हज़ार से पैंतालीस सौ के बीच में वेरी करेगा। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों मैं आपको तीनों AC रेटिंग की एक बार लिख के बता देता हूँ। दोस्तों अगर आपको कोई भी इलेक्ट्रॉनिक सामान परचेज़ करना है अच्छी क्वालिटी का तो आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दिए हुए लिंक पे क्लिक करके कोई भी सामान खरीद सकते हो। तो दोस्तों अगर आपके पास एक टन का AC है तो जो उसका बिल है वो 800 से 1600 के बीच में आएगा। ठीक है दोस्तों, और अगर आपके पास डेढ़ टन का AC है उसका बिल है जो वो 1600 से तीन हज़ार रुपये के बीच आएगा। और ऐसे ही अगर आपके पास 2 टन का AC है तो उसका बिल तीन हज़ार से पैंतालीस सौ रुपये के बीच में आएगा। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आई होप आपको क्लियर हुआ होगा कि कितने टन के AC का बिल कितने से कितने तक वेरी करता है। ठीक है दोस्तों, आई होप दोस्तों आपको जो वीडियो अच्छी लगी हुई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और ऐसे ही और वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you guys.